किसान आंदोलन को लेकर दिली पुलिस को स्पेशल ब्रांच ने अलर्ट भेजा है आपने देखा होगा पिछले दिनों किस तरीके से शंभू बॉर्डर पर किसानों ने कोशिश की कि वो दिली की तरफ आगे बढ़े लेकिन उन्हें रोक दिया गया और सिर्फ इस बार पंजाब या हर्याना से नहीं बलकि दिली से मध्यप्रदेश से और बाकी जगहों से भी किसान दिली की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और जैसे ही स्पेशल ब्रांच ने ये अलर्ट दिली पुलिस को दिया आनन फानन में दिली पुलिस ने हर उस जगहा पर नाके बंदी कर दिया जहां से ये किसान दाखिल हो सकते हैं जो आम गाडिया है उनकी चेकिंग की जा रही है और इसी के साथ में अभी भी जो चिला बॉर्डर है जो गाजीपुर बॉर्डर है और जो टिकरी बॉर्डर है वहाँ पर सुरक्षा जो आप पहले देख रहे थे कंटीले तार लगाए गए है किस तरीके से बेरिकेडिंग बढ़ा दी गई है आम लोगों को आने जाने नहीं दिया जा रहा है अगर बहुत जाने भी दिया जा रहा है तो अभी भी वो खत्रा सरकार पर से नहीं टला है पुलिस ने हर उस जगा पर नाकेबंदी कर दी है आपने देखा ही जो पंधेर है जो पूरे जो प्रदर्शन उसको लीड कर रहे हैं उनकी ओर से भी का गया कि अभी समय लग सकता है आज के दिन का अभान किया है लेकिन किसान अभी आना शुरू हो रहे हैं तो हो सकता है कि आपको आज वो असर ना देखे कल और परसो आपको वो असर देखे और हम इसके जरी आपको ये भी अलट कर रहे हैं क्योंकि आपको आना जाना पड़ सकता है इस ट्राफिक्स रूट से और ओफिस आर्ज में आपको दिक्कत हो सकते है इसलिए आप आल्टनेट रास्ते से अपने आफिस जा सकते हैं दिक्कत आपको हो सकते है और इसलिए हम क्या रहे हैं कि गाजी पोर्ट चिला बॉर्टर पर जब आप जा रहे हैं तो थोड़ा सुसमच कर जाईएगा हो सकता है कि वहाँ पर आपको ज्यादा ट्राफिक मिले इसके चलते लेकिन अभी सरकार पर से ये पूरा खत्रा हटा नहीं है अभी भी किसान अपनी मांगो पर अड़े हुए हैं डटे हुए हैं वो पीछे हटने को तयार नहीं है पिछले दिनों किस तरीके से हमने जो प्रदर्शन का रही हैं जो प्रशाशन उनके बीच में तनातनी देखी थी आजसू कैस के गोल किसान घायल भी हुए थे लेकिन वो पीछे रटने का नाम नहीं ले रहे थे लेकिन एक बार फिर से मुश्किल के बादल सरकार पर खासवार पर केन सरकार पर मंड़ा रहे हैं